नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका Gyan Ganga Ayurveda classes में। Myself doctor Anil Kumar Patel, MD anatomy. आज हम लोग ऑस्टियोलॉजी के अंतर्गत ऑसिफिकेशंस के बारे में बात करेंगे। तो ऑसिफिकेशन क्या है, इसके डिटेल के बारे में बात करेंगे। तो जैसा कि देख रहा है हम लोग को डायग्राम में, ये सब देखेंगे, इस तरह से चीज़ें, ऐसा लग रहा है कि बहुत ही टिपिकल पार्ट है, बहुत ही डिफिकल्ट पार्ट है, लेकिन ये जो दिख रहा है वो एक्चुअली इजी से भी इजी हो जाएगा। एक बार हम लोग इसको समझ लेंगे तो सबसे इजी हो जाएगा कि ऑसिफिकेशन बोन का कैसे होता है। तो ऑसिफिकेशन की बात करेंगे तो जब हम लोग बात करते हैं कि जब एम्ब्रियोनिक जो लाइफ होता है बेबी का, उसमें जो पर्टिकुलर जो बोन होते कहते हैं ना, बहुत ही फ्रेजाइल होते हैं, बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, तो कहीं ना कहीं वहाँ पर ऑसिफिकेशन की प्रक्रिया चलती रहती है। जो हम लोग एडल्ट की कंडीशन में, युवा अवस्था में जो बोन होता है वो स्टील के समान उसकी हार्डनेस हो जाती है, जो हार्ड होता बोन हो जाता है। तो कहीं ना कहीं जब एम्ब्रियोनिक स्टेज में रहता है, जब बच्चा एम्ब्रियोनिक माँ के अगर यूट्राइन कैविटी में डेवलप कर रहा होता है, तो उस समय क्या होता है कि उस बहुत ही सॉफ्ट होता है, तो कहीं ना कहीं उसका जो कारण होता है कि वो कहीं ना कहीं हार्ड नहीं होता है या उसका ऑसिफिकेशन नहीं होता है। तो आइए एक एक करके हम लोग देखते हैं कि क्या है ऑसिफिकेशन। तो देखते हैं ऑसिफिकेशन क्या है, इसको डिफाइन कैसे करेंगे। Process of formation of bone, process of formation of bone is known as ossification. तो कहते हैं ना कि ऑस्टियोलॉजी के अंतर्गत पढ़ रहे हैं, तो ऑसिफिकेशन क्या है? Process of formation of bone is known as ossification. तो ये हो गया आपका ऑसिफिकेशन का डेफिनेशन, अर्थात बोन के फॉर्मेशन की जो प्रक्रिया है, प्रोसेस है, उसको हम लोग ऑसिफिकेशन कहते हैं। अब देखते हैं कि जब एम्ब्रियोनिक लाइफ होता है तो हम लोग कहते हैं ना कि थ्री लेयर्ड जर्म डिस्क का फॉर्मेशन होता है, जिसमें आउटर मोस्ट एक्टोडर्म होता है, सबसे नीचे क्या होता है, इनर मोस्ट क्या होता है, इंडोडर्म होता है, और इन दोनों एक्टोडर्म और इंडोडर्म के बीच में मीजोडर्म होता है। तो जो बोन की ओरिजिन है, जो बोन फॉर्म हुआ है, कहते हैं कि इसी तीनों जर्म लेयर से ही पूरा पूरा बॉडी का पार्ट बना हुआ है। एम्ब्रियोनिक डिस्क के थ्री जर्म लेयर से ही एक्टोडर्म, इंडोडर्म, मीजोडर्म, इन तीनों से ही पूरा पूरा बॉडी का स्वरूप बना हुआ है, एक एक पार्ट बना हुआ है। तो बोन पर्टिकुलर मीजोडर्म के थ्रू बना हुआ है, तो मीजोडर्मल इन ओरिजिन मानी गई है। तो देखेंगे यहाँ पर process of formation of bone is known as ossification, bone are mesodermal in origin, अर्थात जो मीजोडर्म लेयर होता है उसके थ्रू बने होते हैं। अब यहाँ देखते हैं ऑसिफिकेशन दो प्रकार के होते हैं। तो जो मैक्सिमम बोन है, अगर देखा जाए बॉडी में जितने भी अगर एडल्ट की कंडीशन में जो दो सौ छह बोन होते हैं, तो अगर ये बोन की संख्या दो सौ छह है तो इनका जो ऑसिफिकेशन होता है, अगर बोन के रूप में जो डेवलप होते हैं, तो ये मैक्सिमम दो तरह से होते हैं। इसमें दो तरह के ऑसिफिकेशन होते हैं, इसके दो तरह के प्रोसेस होती है। उसका बेस क्या है इसके बारे में देखेंगे, इन दोनों में क्या बेसिक डिफरेंस है। तो एक को बोलते हैं हम लोग ऑसिफिकेशन टू टाइप्स होता है, endochondral और एक होता है इंट्रामेम्ब्रेनस। तो endochondral, जैसा कि देख रहे हैं, कॉन्ड्रल का मतलब होता है कॉटिलेज, कॉन्ड्रल का मतलब होता है कॉटिलेज, मेम्ब्रेनस का मतलब होता है कि कहीं ना कहीं मेम्ब्रेन की बात कर रहा है। तो endochondral मीन्स जो bone ossification start होगा बोन का, वो in the form of cartilage के रूप में सबसे पहला स्टेज रहेगा। पहला स्टेज इसमें क्या होगा, endochondral ossification में हम लोग को ध्यान देना है कि यहाँ पर जिस जिस जिससे हम लोग का ossification स्टार्ट होता है वो कहीं ना कहीं किस रूप में होगा, कार्टिलेज के फॉर्म में पहले आएगा बोन। तो मैक्सिमम बॉडी में जो बोन होते हैं, जो कि बाद जो हम लोग के बॉडी में एडल्ट की कंडीशन में जो बोन हार्ड है, लेकिन एम्ब्रियोनिक स्टेज में जब बच्चा माँ के यूट्राइन कैविटी में डेवलप करता है तो उस समय उसकी जो स्थिति होती है हर एक बोन की, वो कहीं ना कहीं कार्टिलेजिनस फॉर्म में होती है, कार्टिलेजिनस फॉर्म में होती है, जो कि endochondral ossification के थ्रू उसका ossification होता है, अर्थात उसमें हार्डनेस आती है। दूसरा होता है इंट्रामेम्ब्रेनस, तो कहीं ना कहीं इनसाइड द मेम्ब्रेन, अर्थात यहाँ कोलेजन फाइबर की बात कर रहा है, इसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ देखेंगे endochondral ossification देखते हैं क्या है endochondral ossification at the embryonic stage. तो कह रहा है कि एम्ब्रियोनिक स्टेज अर्थात एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के समय क्या होता है कि most of the bone is preceded by, most of the bone is preceded by formation of cartilaginous model. तो जो एम्ब्रियोनिक स्टेज में, जैसा कि हम लोग पहले बात कर चुके हैं, एम्ब्रियोनिक स्टेज में मोस्ट ऑफ the bone का जो ossification प्रीसीड मीन्स आगे आगे की तरफ बढ़ता है, मतलब बोन की तरफ बढ़ता है, बोन बनने की तरफ बढ़ता है प्रक्रिया, उसमें क्या होता है, वो किस मॉडल्स के थ्रू गुजरता है, कार्टिलेजिनस मॉडल, मतलब कार्टिलेज के रूप में होते हैं। मोस्ट ऑफ the bone जो होते हैं कार्टिलेज के रूप में होते हैं, which is subsequently replaced by bone, जो कि कार्टिलेजेस के फॉर्म में रहेंगे, बाद में वो हार्ड स्ट्रक्चर्स हो जाएंगे। तो ये कह रहा है कि ये endochondral की डिफिनीशन हो गई। फिर देखेंगे the bone formed in this way, तो इस तरह से means cartilage, cartilaginous model, cartilaginous model से बोन में बदलना। मान लीजिए कोई कार्टिलेजस स्ट्रक्चर है, मान लीजिए कि ये कार्टिलेजिनस स्ट्रक्चर्स था, बाद में इसका जो ossification हुआ endochondral ossification, ये कन्वर्ट हो गया बोन में, हार्ड हो गया, ये सॉफ्ट था। तो इस पूरी प्रक्रिया को the process करा the bone formed in this way, जो इस प्रकार से बोन का फॉर्मेशन हुआ मीन्स endochondral ossification के इस तरीके के वे को क्या कहेंगे, कार्टिलेज बोन। ये जो बोन बना है अब ये कार्टिलेज बोन कहलाएगा। तो इस तरह के बोन को कार्टिलेज बोन कहेंगे क्योंकि उसकी ओरिजिन किससे हुई है, कार्टिलेज के थ्रू है, कार्टिलेजिनस मॉडल के थ्रू हुई है, इसलिए इस बोन को कार्टिलेज बोन कहेंगे। इस प्रकार के the bone form in this way is known as cartilage bone, क्योंकि कार्टिलेज से हार्ड बोन का फॉर्मेशन हुआ है। अब इसके बात करते हैं कि एग्जाम्पल, मतलब एग्जाम्पल कौन सा होगा, तो शरीर के सभी बोन कार्टिलेज बोन से ही बनते हैं, एक्सेप्ट आपको याद रखना है कि कौन कौन से कार्टिलेज बोन या इस कार्टिलेजस मॉडल के थ्रू या endochondral ossification के थ्रू नहीं बनते, ये याद रखना होता है। तो इसमें देखेंगे एग्जाम्पल में क्या है, ऑल बोन्स, बॉडी के ऑल बोन जो होते हैं वो कार्टिलेजिनस बोन होते हैं या कार्टिलेजिनस मॉडल के थ्रू बोन में कन्वर्ट होते हैं, लेकिन एक्सेप्ट वाल्ट ऑफ स्कल। तो स्कल अर्थात स्कल का जो ऊपर का कैप होता है, स्कल का जो कैप होता है जिसको हम लोग कट करके रिमूव करके अलग कर देते हैं, उसको बोलते हैं वाल्ट ऑफ स्कल। और साथ ही साथ मैंडिबल और क्लेविकल, मीन्स तीन बोन ऐसे हैं, एक तो वाल्ट ऑफ स्कल है, एक मैंडिबल है, एक क्लेविकल है। ये बोन ऐसे होते हैं कि जो कि endochondral से नहीं बनते, अर्थात कार्टिलेजिनस मॉडल से नहीं बनते हैं। तो आइए देखते हैं कि किस तरह से क्या प्रक्रिया होती है, इसके बारे में देखते हैं। तो हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर हम लोगों ने एक सीक्वेंस देखा कि A B C D E F G H I. तो यहाँ पर कुछ छः आठ नौ पॉइंट्स हैं, बट बिल्कुल इजी है, एक एक स्टेप देखेंगे। तो यहाँ पर बोला गया है कि जैसे पहला स्टेज में देख रहे होंगे कि जिस स्थान पर, वहाँ देता है कि जिस स्थान पर बोन का फॉर्मेशन हुआ हो रहा हो, होता होना होता है बॉडी में। मान लीजिए एम्ब्रियोनिक स्टेज में इस पर्टिकुलर आर्म मतलब ह्यूमरस बोन का फॉर्मेशन होना है, ह्यूमरस बोन का फॉर्मेशन होता है इस रीजन में, आर्म में क्या हो जाएंगे, यहाँ पर कुछ मीजेनकाइमल सेल्स, ये जो देख रहे हो छोटे छोटे सेल्स, ये क्या है, मीजेनकाइमल सेल्स अपने कंडेंस रूप में हो जाएंगे। अब वैसे तो सब जगह मीजेनकाइमल सेल्स होते हैं, लेकिन ये क्या करेंगे, पर्टिकुलर उस जगह पे कंडेंस फॉर्म में हो जाएंगे। तो यहाँ देखेंगे मीजेनकाइमल कंडेंसेशन, अर्थात यहाँ पर ये कंपैक्ट रूप में आ गया, अपना बिल्कुल पास पास आ गए, मतलब उस शेप में आ गए, बोन के शेप में आके एकत्रित हो जाते हैं, इसको बोलते हैं मीजेनकाइमल कंडेंसेशन। मीन्स जिस रीजन या जिस एरिया में बोन का फॉर्मेशन होना होता है उस स्थान पर मीजेनकाइमल सेल्स जाके एकत्रित हो जाते हैं, इकट्ठा हो जाते हैं, इसको बोलते हैं मीजेनकाइमल कंडेंसेशन। दूसरा देखेंगे जो ए वाला हो गया कि जिस स्थान पर जो बोन का फॉर्मेशन होता है वहां पर मेसेनकाइमल सेल्स क्या होते हैं, कंडेंस हो गया, अर्थात बोन के रूप में आ गए। फिर दूसरे स्टेज में देखेंगे, जो सेकंड बी वाले में देखेंगे, यहाँ पर ये जो मेसेनकाइमल सेल्स तो ये हो गए, इसके चारों तरफ मेसेनकाइमल सेल्स क्या करते हैं, एक बाउंड्री बना देती है। इसके, इसके चारों तरफ क्या बनाती हैं, इसको बोलते हैं, जैसे कि ये अगर कार्टिलेज के रूप में हो गए, जो cartilage forming cells, cartilage, cartilage के फार्मिंग सेल्स को मेसेनकाइमल सेल्स कहते हैं। ये सेल्स एकत्रित हो गई तो कहने के कार्टिलेज के फॉर्म में आ रहे हैं। साथ ही साथ इसके चारों तरफ एक लाइनिंग, थिक लाइनिंग बना देते हैं, जिसको हम लोग लेयर बना देते हैं, जिसको बोलते हैं पेरिकॉन्ड्रियम। पेरी मीन्स होता है चारों तरफ, कॉन्ड्रियम मीन्स होता है कार्टिलेज, अर्थात कार्टिलेज मॉडल के चारों तरफ क्या हो गया, एक लेयर का फॉर्मेशन हो गया, जिसको हम लेंगे पेरिकॉन्ड्रियम। इस पेरिकॉन्ड्रियम में खासियत होती है, तो इसको हम लोग आगे पढ़ेंगे। तो यहाँ देखेंगे फिर ये पेरिकॉन्ड्रियम में फिर क्या होता है, एक एक जो मेसेनकाइमल सेल्स होते हैं, कुछ मेसेनकाइमल सेल्स जो देख रहे होंगे, इसका हम लोगों ने कट सेक्शन लिया है, इसका हम लोगों ने कट सेक्शन मान लीजिए यहाँ से हम लोगों ने ले लिया।
ये कट सेक्शन यहाँ पर अप्लाई कर दिया। ये आगे हम लोग कट सेक्शन इसका देखेंगे इस पर्टिकुलर पार्ट का। तो इसमें देखेंगे छोटे छोटे जो सेल्स होते हैं mesenchymal सेल्स क्या होते हैं, अब ये ग्रोथ करना शुरू करते हैं। जब ये पर्टिकुलर जगह पे ग्रोथ शुरू करेंगे तो साथ ही साथ क्या होगा कि ये सेल्स जो है ग्रोथ कर, करना शुरू करती हैं और इसके चारों तरफ स्ट्रक्चर्स फॉर्म होता है, मैट्रिक्स का फॉर्मेशन होता है। तो मैट्रिक्स पड़ा हुआ रहता है, इसको बोलते हैं जो सेल के बीच में इंटरसेलुलर स्पेस होता है उस स्पेस में कुछ पर्टिकुलर स्ट्रक्चर्स होते हैं, that is called matrix. तो यहाँ देख रहे होंगे ये नंबर, ये सेल्स हैं, यही सेल्स mesenchymal सेल्स डेवलप कर रही हैं, ग्रोथ कर रही हैं, यहाँ पर इनलार्ज कर रही हैं और साथ ही साथ इन दोनों इन सेल्स के बीच में क्या है, मैट्रिक्स है। और इसको इस पर्टिकुलर सेल्स को क्या देंगे, जो इलाज कर रही है उसको बोलेंगे कार्टिलेज सेल। ये कार्टिलेज सेल है क्योंकि कार्टिलेज के मॉडल है, कार्टिलेज की सेल है। मेसेनकाइमल सेल्स को हम लोग कार्टिलेज सेल बोलते हैं। तो कार्टिलेज सेल हो जाएगा, इनलार्ज कर गई और यहाँ पर देखेंगे मैट्रिक्स है। फिर ये इसकी कवरिंग क्या है देखेंगे, छोटा सा कट पार्ट ऊपर वाला दिखाया गया, जैसे कल पेरिकॉन्ड्रियम, पेरिकॉन्ड्रियम। अब यहाँ पर क्या होता है कि देखेंगे चौथे स्टेज में क्या होगा कि जो ये पर्टिकुलर कार्टिलेज सेल है, ये कार्टिलेज सेल, ये कार्टिलेज सेल, ये धीरे धीरे यहाँ पर क्या होता है कि मैट्रिक्स जो होता है, मैट्रिक्स कैल्सिफाइड हो जाता है। अभी तक तो क्या था कि यहाँ पर सेल्स है ग्रोथ कर रही है क्योंकि यहाँ पर ब्लड वेसल्स ज़्यादा ज़्यादा है, इसका न्यूट्रिशन आर्टरी डिफरेंट आ रही है, ब्लड वेसल्स का न्यूट्रिशन हो रहा है, ग्रोथ हो रहा है। लेकिन अचानक क्या होता है, जो मैट्रिक्स होता है, जैसे होता है ना मैट्रिक्स में आपने सीमेंट में पानी डाल दिया, सीमेंट पानी डालने की वजह से सीमेंट क्या हो जाएगा, उसको फिक्स कर देगा। तो इनको फिक्स करने की वजह से जो आर्टरी यहाँ पर आ रही थी, जो आर्टरी इसमें थी जो सप्लाई करती थी, अब क्या होगा, आर्टरी अगर मतलब सीमेंटेड हो जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, बिल्कुल चिपक जाएगा, अर्थात ब्लड सप्लाई चेक हो जाएगा, रुक जाएगी। ब्लड सप्लाई रुकने की वजह से जो ये सेल्स थे, पर्टिकुलर जो कार्टिलेज सेल थे, क्या हो जाएंगे, फिर धीरे धीरे ये यहाँ से डीजनरेट हो जाएंगे। तो डीजनरेट होने की वजह से पर्टिकुलर यहाँ रीजन में एक एक सेल क्या हो जाएंगे, डीजनरेट होना शुरू कर देंगे। तो यहाँ देख रहे होंगे यहाँ कुछ डीजनरेट हो रहे हैं, यहाँ कुछ कैविटी बन गई, मीन्स जहाँ पर सेल इनलार्ज की हुई थी, अगर ये कार्टिक मैट्रिक्स जो है कैल्सिफाइड हो गया, कैल्सिफाइड का मतलब हार्ड हो गया, हार्ड होने की वजह से यहाँ जो ब्लड सप्लाई अर्थात इसका न्यूट्रिशन कट गया, मीन्स कनेक्शन कट गया न्यूट्रिशन का, तो क्या होगा, सेल्स डीजनरेट कर जाएंगे। डीजनरेट यहाँ देखेंगे डाइंग कार्टिलेज, अर्थात जो कार्टिलेज सेल थे वो डेड कर गए, डीके हो रहे हैं। तो यहाँ देखेंगे कैविटी का सिंपल फॉर्मेशन हो गया, छोटी छोटी कैविटी बन गई, तो ये कैविटी बन गई, देखेंगे कैविटी। बाकी क्या है, ये कैल्सिफाइड मैट्रिक्स ऑलरेडी है, तो देख रहे होंगे ये क्या है, बीच में स्पेस जो डॉट डॉट करके कैल्सिफाइड मैट्रिक्स है। कैल्सिफाइड मीन्स अब जो मैट्रिक्स था उसके जो कंपोनेंट थे, कंपोजिशन, वो क्या हो गए, सॉलिड फॉर्म में हो गए, कैल्सिफाइड मैट्रिक्स हो गए।
और यहाँ पर जगह जगह जहाँ पर कार्टिलेज सेल थे वहाँ पर डीके हो गए, स्पेस बन गया, that is called empty space. Empty space बोलते हैं इसको, प्राइमरी एरियोलस। एम्प्टी स्पेस को बोलते हैं प्राइमरी एरियोलस, ध्यान रखिएगा, प्राइमरी एरियोलस का फॉर्मेशन हो गया। अब यहाँ पर होगा क्या, अब यहाँ पर देख रहे होंगे यहाँ से डी वाले से ई पे आते हैं तो ये जो, जो स्पेस है वो इलांगेट हो गए, ये इलांगेट कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर देखेंगे दोनों के बीच का जो गैप है ये खत्म हो गया, तो देखेंगे इलांगेटेड हो गए। तो यहाँ होता क्या है इसके बाद देखेंगे कि जो ये आपका एक तरह से पेरिकॉन्ड्रियम ये है, पेरिकॉन्ड्रियम है जो इसको हम लोगों ने यहाँ दिखाया है, जो आउटर मोस्ट कवरिंग है कार्टिलेजेस मॉडल की, वहाँ पर क्या होता है उसमें कुछ ब्लड वेसल्स होते हैं, तो उसका कैल्सिफिकेशन नहीं हुआ है। इसका मतलब इस रीजन में जो ब्लड वेसल्स हैं या फिर कुछ सेल्स हैं उसका ये तो अभी जिंदे हैं। तो यहाँ पर कुछ जो एक तरह से पेरिकॉन्ड्रियम है, ये पेरिकॉन्ड्रियम जो यहाँ पर भी है, यही सेम लाइनिंग पेरिकॉन्ड्रियम है। यहाँ पर क्या देखेंगे, इसकी खासियत क्या है कि यहाँ पर कुछ ब्लड वेसल्स होते हैं और यहाँ पर एक स्पेशल टाइप का सेल होता है, that is called osteoprogenitor cell. इसको नाम देते हैं ब्लड वेसल्स के साथ साथ ऑस्टियोप्रोजेनिटर सेल्स, ऑस्टियोप्रोजेनिटर सेल्स होते हैं। ब्लड वेसल्स क्या होंगे कि यहाँ से अब ये एंट्री करेंगे इस मैट्रिक्स में। मैट्रिक्स में अकेले ब्लड वेसल्स नहीं आएंगे, क्यों नहीं आएंगे? क्योंकि ये बहुत ही हार्ड है, ब्लड वेसल्स की एंट्री नहीं हो पाएगी। उसके साथ साथ यहाँ पर क्या चीज़ें आएंगे, ऑस्टियोप्रोजेनिटर सेल्स। तो ऑस्टियोप्रोजेनिटर सेल्स के बारे में बता दें, ये एक तरह से स्टेम सेल्स की तरह होते हैं, ये अपने आप के रूप में बदलते हैं, अर्थात जो बोन फार्मिंग सेल्स कहे जाते हैं, इसको भी बोन फार्मिंग सेल्स कहेंगे। ये अलग-अलग सेल्स में कन्वर्ट होते हैं, तो इसको ऑस्टियोब्लास्ट, ऑस्टियोजेनिक सेल्स, ऑस्टियोसाइट, अलग-अलग सेल्स में कन्वर्ट होते हैं, that is called osteoprogenitor cells. ये ब्लड वेसल्स और ऑस्टियोप्रोजेनिटर सेल्स एक साथ इसमें आएंगे, उसको कहते क्या है, पेरियोस्टील बड। इसको नाम देते हैं पेरियोस्टील बड। तो मान लीजिए यहाँ का सेल्स इसमें एंट्री कर रहा है, यहाँ का सेल्स इसमें इस जगह पे एंट्री कर गया, तो एंट्री करने के बाद कैविटी में आ गया। एंट्री करने के बाद जो कैविटी में ऑस्टियोप्रोजेनिटर ब्लड वेसल्स और यहाँ सेल, सेल आ गए। आने के बाद जब कैविटी में आएगा तो यहाँ पर देखेंगे क्या होता है कि ये सेल की, ये इस कैविटी की वाल के चारों तरफ धीरे-धीरे, अ, उसको खाने का प्रयास करता है, मतलब मैट्रिक्स को खत्म करता है। तो यहाँ का इन दो सेल्स के बीच के मैट्रिक्स को ये जो ऑस्टियोप्रोजेनिटर सेल्स है ये इसको खा जाएगा। तो खाने के बाद देखेंगे दो जो स्पेस था एक बन गया, ये एक बन गया। एक बनने के बाद फिर इसको आगे की तरफ बढ़ेंगे, फिर ये आगे की तरफ बढ़ रहे हैं तो फिर से यहाँ वाल है दोनों के बीच में, तो इसको भी खत्म कर देगा, डीके कर देगा। तो यहाँ पर देखेंगे अल्टीमेट ये तीनों जो, अ, जो कैविटी थे छोटे-छोटे वो तीनों एक हो गए, तो ये इलोंगेटेड कैविटी बन गया कुछ इस तरह से।
तो यहाँ पर जो देख रहे हैं कि इलोंगेटेड कैविटी है, कहीं ना कहीं इसी का रिजल्ट है। इसी तरह से यहाँ रिजल्ट होता है। यहाँ पर जो सिंगल एक एक कैविटी थी that is called primary areolus, ये अब कन्वर्ट हो गया इलोंगेटेड स्पेस या कैविटी में, इसको देते हैं सेकेंडरी एरियोलस। यहाँ पर देखेंगे एक एक कैविटी थी, इसको नाम दिए थे प्राइमरी एरियोलस या एम्प्टी स्पेस था। अब ये एम्प्टी स्पेस इलोंगेटेड हो गया, उसका लेंथ बढ़ गया था, दो तीन कैविटी एक साथ मिल गई, इसको नाम देते हैं सेकेंडरी एरियोलस। और बीच बीच में क्या बचेगा, बीच में जो देख रहे हैं ये मैट्रिक्स है, ये बचा रहता है, इसको बोलते हैं बार ऑफ कैल्सिफाइड मैट्रिक्स। तो बार ऑफ मतलब ये प्लेट, बार का मतलब होता है प्लेट या लेयर, बार का मतलब होता है प्लेट या लेयर। तो यहाँ देखेंगे एक प्लेट नुमा स्ट्रक्चर है कैल्सिफाइड मैट्रिक्स का, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है। तो बार ऑफ कैल्सिफाइड मैट्रिक्स और सेकेंडरी एरियोलस का फॉर्मेशन हो गया। अब देखेंगे इसके बाद क्या होता है कि यही प्रोजेनिटर सेल्स क्या होते हैं, अब ये इलोंगेटेड कैविटी या सेकेंडरी एरियोलस का फॉर्मेशन हो गया। अब ये जो यहाँ पर ऑस्टियोप्रोजेनिटर सेल्स थे, अब क्या करेंगे कि अब इन लोग क्या करेंगे कि यहाँ जो मैट्रिक्स के चारों तरफ इस तरह से कलेक्ट हो जाते हैं। तो इसके देखेंगे मैट्रिक्स के ऊपर सरफेस पे कलेक्ट हो गए, मैट्रिक्स के ऊपर कलेक्ट हो गए, तो इसके ऊपर भी हो जाएंगे, इसके भी ऊपर हो जाएंगे, इसके ऊपर हो जाएंगे, इसके। तो यहाँ जो एक डायग्राम देख रहे हैं, मान लीजिए हम पर्टिकुलर इसका सेक्शन देख रहे हैं, पर्टिकुलर इसका, तो ये देखेंगे मैट्रिक्स है, कैल्सिफाइड मैट्रिक्स है, ये कैल्सिफाइड मैट्रिक्स ये वाला पार्ट है, इसके ऊपर क्या है, ऑस्टियोप्रोजेनिटर सेल्स है, दोनों साइड में स्पेस है, दोनों साइड में स्पेस, ये स्पेस है, ये स्पेस है, तो उसको बोल देंगे सेकेंडरी एरियोलस। तो सेकेंडरी एरियोलस का स्पेस साइड बाय साइड है, यहाँ पर बार या प्लेट ऑफ कैल्सिफाइड मैट्रिक्स पड़ा हुआ है, उसके ऊपर क्या हो गए, ऑस्टियोप्रोजेनिटर सेल्स जो हो ये कलेक्ट हो जाते हैं, इसको अब नाम देंगे ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स। हम लोगों ने बोला कि ऑस्टियोप्रोजेनिटर सेल्स होते क्या है, एक तरह से स्टेम सेल की तरह होते हैं, अपने आप को दूसरे रूप में चेंज कर लेते हैं। तो ऑस्टियोब्लास्ट, ऑस्टियोब्लास्ट के रूप में यहाँ पर कहे जाएंगे, जो कि ऑस्टियोप्रोजेनिटर सेल्स एंट्री किए थे यहाँ पर, ऑस्टियोप्रोजेनिटर यहाँ पर एंट्री किए थे, यहाँ पर जो है इलोंगेटेड कैविटी बनाए और जो बचे हुए पार्ट थे या जो सेल्स ग्रोथ भी करते हैं, साथ ही साथ ये जो बारह मैट्रिक्स था, बार ऑफ कैल्सिफाइड मैट्रिक्स के ऊपर डिपॉजिट हो गए। अब इसको नाम देंगे ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स, ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स का नाम दे देते हैं। ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स का मतलब बोन फार्मिंग सेल्स, ऑस्टियोब्लास्ट का मतलब होता है बोन फार्मिंग सेल्स। देखेंगे ये पार्ट हो गया, ये अल्सिफाइड, बार ऑफ कैल्सिफाइड मैट्रिक्स है। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर, फिर यहाँ पर क्या होता है कि जो ऑस्टियोब्लास्ट होते हैं एक एक्स्ट्रा लेयर प्रोड्यूस करते हैं, इसके ऊपर एक लेयर जो कैल्सिफाइड मैट्रिक्स के ऊपर देख रहे होंगे, अब ये सिंगल लेयर था, इसके ऊपर देखेंगे एक डबल लेयर अर्थात एक एक्स्ट्रा लेयर प्रोड्यूस की है, देख रहे होंगे। तो यहाँ देखेंगे ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स ऊपर है ही है सब जगह, और यहाँ पर बार ऑफ कैल्सिफाइड मैट्रिक्स ये बीच में पार्ट है। यहाँ पर देखेंगे एक एक्स्ट्रा लेयर आगे दोनों साइड में क्या है, ये osteoid, इसको टर्म देते हैं osteoid और लेयर वन। इसको एक लेयर का फॉर्मेशन हो गया बार ऑफ कैल्सिफाइड मैट्रिक्स के ऊपर एक और पतली सी परत बन गई, लेयर बन गई, तो उसको बोलते हैं osteoid. इस लेयर को osteoid बोलते हैं, इसका लेयर वन। फिर देखेंगे इसके बाद ये वाला पार्ट है, तो यहाँ पर जो लेयर वन था osteoid वो कन्वर्ट हो जाएगा एक मैच्योर लेयर के रूप में, उसको बोलते हैं फर्स्ट लैमिलस। तो यहाँ देखेंगे कि same bar of calcified matrix बिल्कुल अंदर साइड में है और बाहर साइड में क्या है, ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स हैं, और ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स के जस्ट नीचे osteoid टू है। Osteoid एक नया osteoid बन जाएगा, लेयर टू बन जाएगा, और उसके नीचे जो है जो पहले वाला osteoid वन था वो अंदर की तरफ चला गया। अब अंदर की तरफ चला गया, जो इनर साइड में जो लेयर है उसको हम लोग बोलेंगे फर्स्ट लैमिलस। तो इसी तरह से फर्स्ट लैमिलस का फॉर्मेशन हुआ, जो osteoid अब ये क्या करेगा, फिर से अगले वाले स्टेज में फिर से बाहर की तरफ आ जाएगा, जो osteoid टू था वो सेकेंड लैमिलस में कन्वर्ट हो जाएगा। तो देखेंगे फर्स्ट लैमिलस जो है सबसे फर्स्ट लैमिलस सबसे इनर साइड का लेयर हो गया, सेकेंड लैमिलस इनर साइड के जस्ट आउटर है, तो सेकेंड लैमिलस देखेंगे कि जस्ट इनर के ये आउटर लेयर में है, और osteoid या थर्ड लेयर देखेंगे जस्ट जहाँ पर एक तरह से ऑस्टियोब्लास्ट अटैच है। तो इस तरह से हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर ये स्ट्रक्चर्स या डिफरेंट जो स्ट्रक्चर्स होते हैं बोन का, जब हम लोगों ने स्ट्रक्चर्स ऑफ बोन देखा था तो यहाँ पर ये स्ट्रक्चर्स जो फॉर्मेशन हैवर्सन सिस्टम के चारों तरफ ये एक लेयर बनती थी, या एक एक जहाँ पर ऑस्टियोब्लास्ट या बीच में बीच बीच में यहाँ पर देखेंगे सेल ट्रैप हो गई है, यही ऑस्टियोब्लास्ट बीच बीच में ट्रैप हो गई, इसको हम लोग बोलेंगे ऑस्टियोसाइट कहते हैं। तो ऑस्टियोब्लास्ट जो है ऑस्टियोसाइट में कन्वर्ट हो जाते हैं, जो कि हम लोगों ने स्ट्रक्चर्स ऑफ मैच्योर बोन में देखा था। फिर ये तो बात हो गई हम लोग की एक तरह से एक तरह से endochondral ossification की। अब बात करते हैं हम लोग कि intramembranous ossification. तो intramembranous ossification क्या होता है कि in this in this ossification formation of bone is not preceded by formation of cartilage model. तो यहाँ पर जैसा कि मैक्सिमम बोनों में होता था क्या कि जो बोन का फॉर्मेशन किससे होता था, कार्टिलेजस मॉडल के थ्रू होता था, लेकिन इंट्रामेम्ब्रेनस में कार्टिलेजस मॉडल न बनकर उसकी जगह पे क्या बन जाता है, instead bone is laid down directly in a fibrous membrane. तो फाइब्रस मतलब फाइबर मेम्ब्रेन के रूप में कन्वर्ट हो जाता है, मींस कार्टिलेजस मॉडल न बनकर एक फाइब्रस मेम्ब्रेन के रूप में बन जाता है। इसका मतलब इसका जो स्टार्टिंग स्टेज होगा, जो बोन में फर्दर कन्वर्ट होगा, वो स्टार्टिंग जो इनिशियल स्टेज होगा बोन का, जो बोन फर्दर बनाएगा वो होगा फाइब्रस मॉडल, मीन्स उसमें फाइबर ज़्यादा होंगे। तो यहाँ देख रहे होंगे एग्जाम्पल की बात करते हैं, जैसा कि यहाँ पर जिसमें एग्जाम्पल ये नहीं था except vault of skull, mandible and clavicle, यही एग्जाम्पल आपके इंट्रामेम्ब्रेनस में आते हैं। तो बॉडी में दो ही तरह के Ossification होते हैं, एक होता है endochondral, दूसरा होता है intramembranous.
देख रहेंगे इसको बोलते हैं कि एग्जाम्पल में vault of skull, mandible and clavicle. तो ये हम लोग को इजीली याद हो जाता है। मोस्ट ऑफ द होते हैं कि endochondral होते हैं, तीन ही ऐसे हैं जो कि इंट्रामेम्ब्रेनस होते हैं, vault of skull, mandible and clavicle याद रहेगा। तो इस तरह से हम लोगों ने इस तीनों को देखा कि इस तरह से ये इसके तीन ही एग्जाम्पल होते हैं इंट्रामेम्ब्रेनस के, ये तीन ही जगह पाए जाते हैं। अब देखेंगे सिंपल इसका पाथवे या प्रोसेस क्या होता है। तो यहाँ देख रहे होंगे कि ये कह रहा है कि कार्टिलेजिनस मॉडल में न बदलकर जो स्टार्टिंग स्टेज जो होता है वो फाइब्रस मेम्ब्रेन होता है। तो फाइब्रस मेम्ब्रेन का मतलब ये होगा कि देखेंगे यहाँ पर ये डिफरेंट फाइबर्स हैं, ये क्या है पार्ट फाइबर्स है, ये फाइबर डॉट डॉट करके फाइबर बनाया है। तो बंडल ऑफ कोलेजन फाइबर, तो देख रहे होंगे बंडल ऑफ कोलेजन फाइबर मतलब एक तरह से कोलेजन फाइबर का एक गुच्छा है, कोलेजन फाइबर का गुच्छा कुछ इस तरह से मान लीजिए कोलेजन फाइबर ढेर सारे हैं तो कोलेजन फाइबर के गुच्छे हैं इस तरह से। तो ये कोलेजन फाइबर अर्थात यहाँ पर फाइब्रस मेम्ब्रेन के रूप में स्टार्टिंग स्टेज होता है इस इंट्रामेम्ब्रेनस में। तो यहाँ देखें इसके ऊपर ऑस्टियो ऑस्टियोब्लास्ट सेल होते हैं, इस बंडल ऑफ कोलेजन फाइबर के सबसे सरफेस पे अटैच होते हैं, एक तरह से ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स होते हैं जो कि बोन फार्मिंग सेल होते हैं। फिर यहाँ देखेंगे सेकेंड लेयर क्या होता है कि यहाँ पर जो एक तरह से ये बंडल ऑफ कोलेजन फाइबर थे इसके बीच में अब क्या सिक्रीशंस होगा, यहाँ पर देखेंगे जिलेटिनस मैट्रिक्स, जो मैट्रिक्स का फॉर्मेशन होगा तो ये मैट्रिक्स ऐसा होगा एम्बेडेड इन जिलेटिनस मैट्रिक्स, तो ये जिलेटिनस मैट्रिक्स का फॉर्मेशन होगा। तो यहाँ देख रहे हैं डॉट डॉट इन दोनों फाइबर्स के बीच में क्या हो गया, जिलेटिनस मैट्रिक्स। तो यहाँ पर जब ये फॉर्म हो गया इसका मतलब जब फाइबर के बीच में जिलेटिन मैट्रिक्स आएगा, अब उसका स्पेसिफिक नाम देते हैं, बंडल ऑफ कोलेजन फाइबर को नाम नहीं देंगे। जब बंडल ऑफ कोलेजन फाइबर के बीच में मान लीजिए ये बंडल ऑफ कोलेजन फाइबर थे, इन दोनों इन सब के बीच में थोड़ा सा जिलेटिन जिलेटिन लाइक सब्सटेंसेस आके जमा हो जाएगा तो इनको पकड़ लेगा, चिपक जाएगा। तो अभी तो इधर उधर भाग रहे हैं, इधर उधर भाग रहे हैं, बट जैसे ही इन इनके बीच में कोई चिपकने वाला पार्ट आ जाएगा तो ये बिल्कुल फिक्स हो जाएंगे। फिक्स हो जाएंगे तो इसको बोलेंगे फाइब्रस मेम्ब्रेन, एक तरह से फाइब्रस मेम्ब्रेन हो गया। तो फाइबर था जो चारों तरफ कवर्ड हो गया जिलेटिनस मैट्रिक्स की वजह से। अब इस स्ट्रक्चर्स को नाम क्या देंगे जब ये जिलेटिनस मैट्रिक्स के रूप में फाइबर ट्रैप हो गया, इसको नाम देते हैं osteoid. तो इसको नाम देते हैं osteoid. तो osteoid क्या है, collagen fibre embedded in the gelatinous matrix, जिसको हम लोग कह रहे हैं। नेक्स्ट थर्ड स्टेज देखेंगे तो ये जो आपका osteoid था अब ये कन्वर्ट किस में हो जाएगा, ये देखेंगे यही सेम लेयर किस में कन्वर्ट हो गया, एक तरह से osteoid कन्वर्टेड इनटू, तो क्लियर कर दिया है कि जो ये osteoid है converted into one lamellus of bone. Lamellus का मतलब होता है लेयर, परत या प्लेट। तो एक लैमिलस देख रहे होंगे यहाँ पर भी एक प्राइमरी लैमिलस, सेकेंडरी लैमिलस या लेयर वन, मतलब लैमिलस वन था, लैमिलस टू था, लैमिलस था, थ्री था, तो एक एक करके लैमिलस सेम चीज़ें वही बन रही है। किससे बन रही थी, ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स से, तो वहाँ भी ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स थे। तो यहाँ पर देखेंगे ये ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स है, यही सेल फॉर्म कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो osteoid था वो कन्वर्ट हो गया lamellus, one lamellus of bone. फिर क्या होगा कि ये जो लेयर है ये आपका एक तरह से osteoid लेयर है। अब इस ये कन्वर्ट हो गया इसमें, फिर ये कन्वर्ट इसमें होने के बाद फिर से ये ये वाला लेयर सबसे आउटर मोस्ट में रहेगा। तो देखेंगे डी वाले में क्या होगा कि ये वाला जो osteoid लेयर सबसे ऊपर है और ये जो बना हुआ लेयर वन ये नीचे हो गया, तो यहाँ नया osteoid लेयर का फॉर्मेशन हो गया, अर्थात gelatinous matrix with embedded with collagen fibre. तो ये आउटर लेयर हो गया, इसके ऊपर क्या है ऑस्टियोब्लास्ट अवे टू लाइन, और ये ऑस्टियोब्लास्ट जो है ऊपर की तरफ आते हैं। इसके दौरान कुछ osteoid जो है यहीं पर रुक जाते हैं, अर्थात इस जिलेटिन osteoid जिलेटिनस मैट्रिक्स और कहीं ना कहीं फर्स्ट लैमेलस के बीच में ट्रैप हो जाते हैं। इसका स्पेसिफिक नाम होता है that is called osteocyte representing osteocyte बोलते हैं, ऑस्टियोसाइट बोलते हैं। जो इन दोनों के बीच के फंस जाते हैं जो ऑस्टियोब्लास्ट, उसको बोलते हैं osteocyte representing an osteoblast imprisoned between lamellae. तो यह कह रहा है कि दो लैमिली के बीच में जो ऑस्टियोसाइट ऑस्टियोब्लास्ट फंस गए उसको हम लोग बोलते हैं ऑस्टियोसाइट। देखेंगे उसके बाद फिर ये वाला लेयर, फिर ये लेयर जो है कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, एक तरह से लेयर लैमिलस लेयर टू में। तो ये लेयर जो था अगेन जो यहाँ पर था यहाँ पर इस रूप में कन्वर्ट हो गया, और लेयर वन देखेंगे फर्स्ट लैमिलस ऑफ बोन, जैसे यहाँ पर फर्स्ट लैमिलस ऑफ बोन था उसके जस्ट ऊपर मीन्स जो osteoid के नीचे अब एक हमेशा एक osteoid लेयर बना रहेगा, उसके नीचे देखेंगे सेकेंड लैमिलस ऑफ बोन, तो इन दोनों के बीच में जो कुछ ट्रैप ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स ट्रैप हो गया जिसको हम लोग नाम दिए ऑस्टियोसाइट। तो ये आपके ऑस्टियोसाइट हैं, ऑस्टियोसाइट है। तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि सिंपली एकदम इजी वे में ossifications of bone के बारे में बात करते हैं। धन्यवाद।